पादर की डेथ हो जाने के पाद, मदर बच्चों को अपने पैरेंट्स की हाव पर लिग कर जाती है, कुछ रिजन्स की वज़े से बच्चों को घर में छुपकर रहना पड़ता है, यहाँ से एक बहुत ही अजीब तरीके से स्टोरी अनफोल्ड होती है, हेलो फ्रेंट्स, आ हमारी कैरेक्टर कैथरीन ही हमसे बात कर रही थी, वो कहती है कि लाइफ में कब क्या टर्न आ जाए, इसके बारे में आप बता नहीं सकते हैं, पहले तो हमारी लाइफ बहुत ही पर्फेक्ट थी, पर उसके बाद बहुत ही डेंजरस से टर्न आए, अब यह सब क्या था, यह जो घर पर आये तो उन्हें देखका सब लोग बहुत ही एक्साइटेड थे फादर ने भी सब के लिए गिफ लाया था मदर के लिए उन्होंने एक बहुत ही एक्सपेंसियो निकलेस लाया है इसके बाद वो बच्चों के साथ गार्डन में खेल रहे थे कैथरीन अपने फाद अब वो और भी जादा बीजी हो जाएंगे इस बात से गैथरीन को बहुत बुरा लगा वो अपसेट होकर अपने रूम में चली गई फादर उसे मनाने के लिए उसके पास आये एक बहुत ही एक्सपेंसियो निकलेस उसे गिफ्ट करते है फादर ने गाक में जो भी कर रहा इस सब कुछ हमारे फैमिली के लिए है नेकसिन में हम देखते है कि इनकी घर बर बड़े पार्टी थी फादर ज़रा लेट हो गया दोर पर नौक आई पर ये पुलिस की थी फादर का एक्सेड़न हो चुगा था और उनकी टेथ हो जाती है सब लोगों को बहुत शौक लग मैं सुन्दर थी इसे वज़े से मेरी तुम्हारे फादर के साथ शादी हुई थी और वो कुछ ना कुछ करने का तो ट्राय कर ही रही है पैसे ना दे पाने की वज़े से कैथरीन का पहले क्लास भी छुट जाता है कोरीन ने बहुत सारे लेटर्स लिक कर इन्हें पोस्ट कर मैंने मेरे पैरेंट्स के मर्जी के खिलाब शादी की थी तो इसी वज़े से वो हम पर बहुत गुस्सा थे अब फिर से उनके पास जाकर माफी माग लेगी सबको मना लेगी बच्चे ज़रा कन्फियूस थे क्योंकि यहां की पूरी लाइफ छोड़कर उने वहाँ पर जान सीटी में पहुचे वहाँ पर उन्हें लेने के लिए कोई भी आया नहीं था वैसे रात में बहुत टाइम तब वॉक करते करते वो कोरिन के घर पर आ गये कोरिन की मदर दरवाजा खोलती है इसका नाम था ओलिविया ओलिविया ने का कि देखो बिल्ली अपने साथ क्या ले बच्चे घर में हैं ये एक सिक्रेट था कोरिन अपने फादर को कुछ भी पताना नहीं चाहती थी अगर फादर ने पहले उसे माफ कर दिया इसके बाद उन्हें पता सकती है कोरिन ने समझा दिया कि मेरे फादर बहुत ही ओल्ड है वो कभी भी मर सकते है एक बार उन्हें अगर मुझे फिर से एकसेप्ट कर लिया फिर हम मिलिनियर बन जाएगे हमें इस तरीके से रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी कोरिन ने कहा कि मैं दिन बर यहाँ पर नहीं रह सकती वो बीच बीच में उन्हें मिलने के लिए आती रहेगी अगली सुबा ऑलीविया बच्च नहीं जाएंगे अलिविया ने का कि अगर तुम्हारे ग्रैंट फादर को पता चला तुम लोग यहाँ पर रह रहे हो तो बहुत ही बुरा होगा बच्चे फिर उपर एटिक देखने के लिए के वीन्स को एजगा खेलने के लिए अच्छे ही नहीं लगती पर इनके पास को कैथरिन और क्रिस्टोफर ने उनके लिए जुला बना दिया रात में कोरिन सबसे मिलने के लिए ट्वीन्स उसे कहते हैं हमें यहाँ पर नहीं रहना वह बहुत ही बोर हो रहे थे उन्हें घर पर जाना था कोरिन उन्हें समझा दिया कि तुम्हें कैथरिन और क्रिस्टोफ नहीं लगा सकते, वरना मैं यहां से चली जाऊंगे ओलिविया ने कहा कि तुम्हें जो अच्छा लागे तुम कर सकती हो यह मेरा घर है और मेरी सब चीजी यहां पर चलेगी उसने कोरिन को अपना शट निकालने के लिए कहा इतने सालों बाद कोरिन वापस आये तो इस वज़े से ओलिविया ने कोरिन को बहुत मारा था बच्चे भी यह देखकर डर जाते हैं ओलिविया ने कहा कि तुम सब बच्चे एक डेविल की संतान हो यह बात बहुत ही अजीब थी यही चीज़ कैथरीन वंडर गर दिया किसका क्या मतलब हुआ कोरिन ने उसे समझाया कि जब मैं छोटी थी तो मेरी मदर मुझे बहुत मारा करती थी तो इसी वज़े से उपने फादर के बहुत ही क्लोस थी हमेशा मेरी मदर मेरे फादर को मेरे खिलाब बहुत ही अलग-अलग चीज़े पताया करती थी स्लोली स्लोली मेरे फादर भी काम में बीजी हो गए थे तो इस वज़े से मैं घर में अकिली पढ़ गए तब ही मेरे फादर का हाफ ब्रेदर हमारे पास रहने के लिए तो कि उसकी मदर की डेथ हो गई थी यानि कि वो कोरिन का इंडारेक्टली अंकल था वो बहुत हैंडसम और काइन हांटर था कोरिन और उसमें प्यार हो गया इन दोनों ने भाग कर शादी कर ली और इसे वज़े से इनकी फैमिली इन पर बहुत ज़्यादा खुश्सा हो ग बहुत हैं ट्विंस के लिए क्रिस्टोफर गार्डन पेंट कर रहा था उलिविया ने कैथरीन से पूछा कि ऊपर चल कह रहा है ऑख बहुत ही अच्छा पेंटर है और पुछती है कभी उसने तुम्हारी पेंटिंग में नाई है क्या तुम्हें कबड़े निकालने के और यूए समझती थी जिस तरीके से कोरिन का अपने अंकल के साथ अफेर हुआ उसी तरीके से इन ब्रदर सिस्टर में भी कोई रिलेशन्शिप हो सकती है अब इसके बाद थोड़े दिन बीट गए थे और कोरिन बच्चों को देखने के लिए आई ही नहीं वो आने के बाद कहती है कि मुझे पूरा डाइम मेरे फादर के साथ ही बिताना पड़ा वो सेलिंग गई थी उनके साथ पिकनिक पर गई थी ये बात कैथरिन को अच्छे ही नहीं लगती उसने कहा एक मंद हो गया तुम हमें देखने के लिए आई ही नहीं तुम्हें जल्दी अपने फादर को मनाना चाहिए हमें भी बाहर जाना है हम इतने भी बुरे नहीं कि वो आपने खुद के ग्रैंट चिल्रन को एकसेप्ट ना करे कोरिन अब उन्हें सच बदाती है कहती कि मेरे फादर ने मुझे माफ किया पर एक ही कंडिशन पर कि मुझे कोई भी बच्चे नहीं अब वो उन्हें बच्चों के बारे में नहीं बता सकती फादर बुड़े है तो उनके मरने का इंतजार इन्हें करना पड़ेगा कैथरीन अफसेट थी पर क्रिस्टोवर से समझाता है कि जल्द से ये टाइम भी गुजर जाएगा उनकी ट्विन सेस्टर उनके पास आई और कहा कि कोरी मिल नहीं रहा वो हार डैंसी खेलते हो है एक बॉक्स में बन हो गया था इसे जल्दी से जाकर एक खोलते तो अनकॉंशस हो चुका है कैथरीन ने उसे होट वाटर में बहुत हीट किया उसके बहुत अच्छे से खैल रखती है इन्हें हेल्प करने के लिए कोई आया भी नहीं था इसके बाद और भी टाइम गुजर जाता है अब डारेक्टली क्रिस्मस आ चुका था कैथरीन जड़ा पॉजिटिवली गहती है कि हमें ऑलिविया के लिए गिफ्ट बनाना चाहिए ये गिफ्ट बनाने के बाद ऑलिविया सिर्व इसे देख लेती है और वेसे ही फेक कर चली गई कोरिन जब इने मिलने के लिए आई तब बहुत सारे गिफ्ट लेकर आई बच्चे बाहर की दुनिया मिस करते थे तो उनके लेक टिवी भी लेकर आती है उसने कैथरीन के लेक बहुत ही ब्यूटिफुल सा ड्रेस लाय हुआ था कैथरीन ने कहा कि ड्रेस बहन कर हम जाएंगे कहा हमेशा ऐसे हाइड होकर नहीं रह सकते है आज घर में क्रिस्मस की पार्टी थी तो कैथरीन और किस्टोफर दोनों आने की जित करते है कोरिन भी इसके लिए मान गई उन्हें पार्टी में लेकर गई पर उपर के लिकर कैबिनेट में उन्हें बन करकर रखती है जहां से उस सिर्फ पार्टी देख सके एक बॉटल लेने के लिए ओलिवया उपर आई थी पर वो निकालती नहीं वो बच्चों को पकड़ी लेती है पार्टी में फर्स टाइम हम कोरिन के फादर को देखते है वो बहुत ही बुड़े थे कोरिन के फिर से फैमिली में आने से उन्हें बहुत अच्छा लगा था उसे एक बहुत एक्स परेंस उने कलिस गीफ करते है पार्टी के बाद जब बच्चे हाँ से जा रहे थे तो कॉरीन को एक आदमी के साथ हो देखते है उसे कह रहा था कि हमारी लाइफ एक साथ स्टार्ट करने के लिए में रूक नहीं सकता उसे कही दूर लेकर जाना चाहता था कैथरीन को एबाद अजीब लगी क्रिस्टोफर कहता है कि मदर अब अमीर होने वाली है उसके पीछे तो बहुत लोग होंगे कैथरीन अब रूम में चली गई पर क्रिस्टोफर आसपास घुमता रहता है जब कॉरीन को एबाद पता चली तो बहुत ज़दा गुस्सा हो जाती है क्रिस्टोफर के आने के बाद उसने उसे जोर से स्लैप किया अगली सुबा उन्हें सौरी बोलने के लिए आई क्रिस्टोफर ने पूछा क्यों आदमी तुम्हारे साथ कौन था कुरिन कहती को मेरे फादर का लॉयर है हमें उसकी जरूरत है हमें मेरी मनजिल के बहुत करीब हूँ उसे बहुत बुरा लगा कि उसने कल ये सब किया था वो गहती कि हम इस तरीके से नहीं रह सकते अगर हमारे पास पैसे नहीं तो क्या हुआ हम कहीं भी एड़्जिस कर लेंगे बच्चे सुनकर उसे कहने लग गए कि हम यहाँ पर रह सकते जादा वरी मत करो एक्च्वल में कोरिन उन्हें मैनोबलेट करने लग गई थी वो खुद इतनी लाल जी है तो कभी भी इस सब छोड़ कर नहीं जा सकती एक दिन उपर क्रिस्टोफर लड़कियों की मैगजिन्स देख रहा था जब है उससे पुछ थी है तो छुपा लेता है इसके बारे में कैतरीन ने कोरिन से पुछा कोरिन ने कहा कि अब तुम लोग बड़े हो रहे हो तो ए अलग-लग चेंज्जस तो आने ही वाले है वो कैतरीन के एक ड्रेस लेकर आती है जब एड्रेस कैथरीन पहन रही थी तो क्रिस्टोवर उसे देख लेता है यह ज़र आकवर था तो भी ऑलिविया यहाँ पर आ गए उसे लगता है कि इन दोनों में कुछ चल रहा था ऑलिवया गुसा अगर कोरीन को पनीश करना चाहती थी उसके हेल्स कट करकर पर क्रिस्टोवर उसे मना करता है रात में उलिवया ने कैथरीन के सर पर टार लगा दिया सुबा उने पर इसे निकालने के लिए वो बहुत ट्राइ करते है पर निकाल नहीं पाते है कैथरिन क्रिस्टोफर से गयती है कि तुम्हारी कोई भी गलती नहीं थी तुम सिर्फ मुझे देख रहे थे कैथरिन ने कहा कि तुम मेरे बहुत पास हो मैं हमेशा लड़कियों के बारे में ही सोचता रहता हूँ वसे लगता है कि कैथरिन बहुत ही ब्यूटिफुल है पर वो इस तरीके से सोचना नहीं चाहता कैथरिन के हैर से टार निकालने का कोई भी वे नहीं था तो उसने उसके सारे हैर सकट कर दिया एक दिन कैथरिन जब डान्स पैक्टिस कर रही थी तो क्रिस्टोफर और वो मस्ती करने लग गए ये गलत है ये रेलाइस करकर एक दूसरे से दूर हो जाते है आज कल ट्विन्स बाहर जाने का नाम भी नहीं लेते थे उन्होंने उन्हें खिलके में आकर बाहर जाने के लिए कहा पर फिर भी वो मानते नहीं एक दो साल ये सब यही पर रहे है कैथरिन और क्रिस्टोफर को भी बाहर जाना था तो रात में एक रसी की मदद से नीचे उतर जाते है एक ब्यूटिफुल से लेक के पास आए ये वंडर करते हैं क्या कोरिन उनके लिए कुछ करेगी वो उस पर अब ट्रस नहीं करते हैं कोरिन बच्चों से मिलने के लिए आई पर डारीली चार-पाच मंद के बाद बच्चों से कहती है कि मेरी शादी हो गई है वो हनिमून पर थी इसी वज़े से उनसे मिलने के लिए नहीं आ पाई क्रिस्टोफर कहता है कि ऐसा अब नहीं चलेगा दो साल हो गए हम यही पर बड़े हो रहे हैं वो इस तरीके से अब यहाँ पर नहीं रह सकते हैं कैथरिन ने कोरिन से पूछा कि तुमारे हस्बन को हमारे बारे में पता भी है कैथरिन कुछ भी नहीं बोली और यहाँ से और चली गई ओलीविया के हाँ तो कोरिन उनके लिए स्वीट्स भेज देती है डोनर्स देखकर सब लोग बहुत खुश हो गए थे कैथरिन ने क्रिस्टोफर से कहा अब हम यहाँ से निकल जाना चाहिए हमें बाद में कितने भी पैसे मिले पर हम इस तरीके से नहीं जी सकते है क्रिस्टोफर ने कहा कि हमें निकलने के लिए थोड़े पैसो की जरूरत पड़ेगी वो विंडो के पास खड़ा था तो आलिया उस पर बहुत चिलाती है वो उसे कभी भी उसके नाम से नहीं पुकारती तो क्रिस्टोफर कहता है मेरा मेरे फादर की तरह क्रिस्टोफर नाम है इस बात पर उलिविया और भी ज़्यादा गुस्सा होगी उसे कोड़े से बहुत मारती है कैथरिन ने क्रिस्टोफर की जखम देखी और यह दोनों किस कर लेते हैं अगली दीने दोनों करीब थे और उलिविया के तो कहती कि तुम दोनों कर क्या रहे हो क्रिस्टोफर रोते रोते उलिविया के पैर में गिर गया कहता है कि मुझसे बहुत बड़ी भूल हुई है प्लीज मुझे माफ कर दो अलिविया गौड पर बहुत बिलीव करती थी उसने कहा तुम्हें गौड ही माफ कर सकता है अलिविया के जाने के बाद कैथरिन बहुत ही कन्फिूस्ट होगे क्रिस्टोफर से बुछ थी कि तुम्हें ये सब कर क्या रहे थे क्रिस्टोफर हसने लग गया उसने ओलिविया की कीश की कॉपी बनाई थी अब वो जब चाहर यहां से निकल सकते हैं अब हर रोज राद में जाकर घर से थोड़े-थोड़े पैसे निकालने लग गे ऐसे थोड़े-थोड़े पैसे चुराते हुए इन्हें बहुत टाइम लग सकता था पर इनके बास कोई आप्शन नहीं था एक राद जब यह ऐसे ही निकले हुए थे तो कोरिन का हजबन ड्रंग होकर सोया हुआ था क्यातरिन उसके बास गए वो क्यूरेस थी तो उसे किस कर लेती है इसके बाद वो पैसे लेकर रूम में आगे बाहर क्रिस्टोफर फेंस को देख रहा था यह अभी-अभी बनवाई कही थी और इस पर इलेक्ट्रिक का शौक पर लगवा रहे थे इस इलेक्टिसिटी को बन करने का स्वीच उसने ढून लिया घर में आकर हो देखता है तो कोरिन और इसका हस्वन बात कर रहा था उसका हस्वन कहता है कि मुझे एक सपना आया जिसमें तुम जैसे एक छोटी से लड़की मुझे किस कर रही थी क्रिस्टोफर समझ गया कि कैथरिन थी तो उस पर बहुत ज़्यादा गुसा हो जाता है गुसे में एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो गए क्रिस्टोफर से गयाती है कि अगर तुम सहाओ तो हम ये सब चीजे बन कर सकते है क्रिस्टोफर ने कहा कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हू एक दिन इनका ट्विन ब्रदर बहुत ही जादा बिमार हो गया यह बात उनोंने कोरिन से कही पर फिर भी उसे हस्पिटल ले जाने के लिए मना कर रही थी कैतरिन उसे बहुत भला बुरा गयती है तो इसके बाद ओलिविया ट्विन को हस्पिटल में लेकर गई अगली दिन उलिवा इनके पास आई कहती कि तुम्हारा ट्विन ब्रदर बहुत ही जादा इल था हमने उसे बचाने की बहुत कोशिश की पर कुछ भी कर नहीं पाए उसकी डेथ हो गए इन सब को बहुत ही बुरा लगता है अब एक पल भी यहां रहे नहीं सकते थे दोरों मिलकर डिसाइड करते हैं कि रात में घर में जो भी जोएलेरी होगी जितने भी पैसे होंगे सब लेकर यहां से भाग जाएंगे यही चोरी करते हुए मेड की बात उन्होंने सुने यहां की मेड भी चोरी कर रहे थे वो गहते हैं कि कोरिन के फादर की मर जाने के बात अब वो स्लोली स्लोली सब मेड को निकाल रहे हैं हम खुद का जितना फाइदा कर सके हमें उतना कर लेना चाहिए क्रिस्टोफर को शॉक लगता है कि एक्च्वल में उसकी ग्रैंड फादर की 6 मंस पहले ही टेथ हो गई है कोरिन को अपनी न्यू लाइब बहुत ही अच्छी लगती थी उसने अपने हस्बन को भी बच्चों के बार में नहीं बताया था उसका प्लान था कि बच्चों को हमेशा एटिक में ही रखेगी क्रिस्टोफर जब उपर आया तो उसकी छोटी सिस्टर की हालत जरा खराब थी छोटी सिस्टर ने अपना डोनट एक माउस को खिलाय था और माउस की डेथ हो गई इसका मदलब है जो डोनट कोरिन ने उन्हें भेजे थे ये पॉईजनस थे शायद इसी वज़े से इनके छोटे ब्रदर की डेथ हो गई इन सब का आवाज सुनकर ऑलिवया उपर आके उन्हें मार रही थी पर क्रिस्टोफर ने उसकी छड़ी ले ली वो ऑलिवया को पकड़ लेता है और सब लोगों को एटिक में जाने के लिए कहा उन्हें पता था कि ऑलिवया को एटिक में जाने से डर लगता है वो भी उसे घसिटते घसिटते वही पर ले कर गया वो डोर बन कर देता है और यह सब खिड़के से बाहर निकर गए अलिविया वहाँ से नहीं जा पाई उसके हालत बहुत ज़ादा खराब होगी इन सब को भागता देग एक सरवन ने उन्हें देख लिया क्रिस्टोफर उसे कहता है कि प्लीज हमें जाने तो हम कोरिन के बेटे हैं सरवन को भी पता चल गया कि यहाँ पर चल कह रहा था वो जाकर फेंस की इलिक्टिसिटी बन कर देता है और यह सब यहाँ से भाग गये क्रिस्टोफर के साथ हो न यह कैथरिन का अपने मदर से लिया गया हुआ एक बदला था इसी के साथ ही मुवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहता है तो प्लीज इस चैनलों का सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेएगा फिर से मिलेंगे और एक नमुवी के साथ तो तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया प्लीज और आपका ख्याल रखिया